मॉर्निंग बच्चों, आवाज़ आ रही है? आवाज़ आ रही है बच्चों? गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। आवाज़ आ रही है बच्चों? चलो, तो आज हम लोग बच्चों शुरू कर रहे हैं EARTHWORM। शुरू क्या कर रहे हैं, कंप्लीट भी करेंगे EARTHWORM। लेकिन इस टॉपिक को पढ़ने से पहले ना एक बात जाननी ज़रूरी है कि ये टॉपिक हमारे मेन सिलेबस में नहीं है, ठीक है। मेन सिलेबस में नहीं होने की वजह से इससे कोई क्वेश्चन आए या ना आए इसका कोई कंफर्मेशन नहीं रहता। मतलब ऐसा हो सकता है कि एग्जाम में क्वेश्चन इससे ना आए, तो मैं ये टॉपिक से नहीं बोल सकता कि इससे क्वेश्चन आएगा ही। और ऐसा भी हो सकता है कि घुमा फिरा कर एक क्वेश्चन दे दे या कभी एक से ज़्यादा भी दे सकता है, वो डिपेंड करता है। तो ये ऐसा समझ लो कि एक्स्ट्रा वाला टॉपिक है, अगर क्वेश्चन आ गया तो हमसे बन जाए, कोशिश ये रहे, और नहीं आया तो टेंशन लेने की कोई दिक्कत नहीं। और ऐसा भी है कि अगर आ जाता है और क्वेश्चन नहीं बनता है तो उस पर भी तनाव लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये ऐसा क्वेश्चन है जो अनएक्सपेक्टेड है, जो अगर आ गया तो ठीक, नहीं आया तो भी ठीक, ठीक है। लेकिन हम क्यों कोई कमी छोड़े भाई, पूरा ही कंप्लीट करते हैं। तो EARTHWORM लेकर शुरू करते हैं आज का टॉपिक, ONE SHOT में लेकर चलेंगे। EARTHWORM तो आपने अपने लाइफ में देखा ही होगा, ऐसा कुछ लंबा सा एक वॉर्म जैसा ऑर्गेनिज्म दिखता है जिसकी बॉडी पर बहुत सारे सेगमेंट पाए जाते हैं। और एनेलिडा जब हमने पढ़ा था तो एनेलिडा का एक फीचर ही हमने पढ़ा था कि इसमें सेगमेंटेशन प्रेजेंट होता है और जो सेगमेंटेशन होता है उसे मेटामेरिज्म कहा जाता है, और ये segmentation external as well as internal दोनों तरफ से ये सेगमेंट पाया जाता है, ठीक है। तो EARTHWORM आपने देखा है, कुछ ऐसा ही दिखता है, एक लंबा जो है सर्कुलर राउंड वॉर्म के जैसा है, बट डिफरेंस बस ये है कि इसमें जो है सेगमेंटेशन प्रेजेंट है। गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग। चलो तो शुरू करते हैं morphology and anatomy of EARTHWORM। EARTHWORM को समझने की कोशिश करते हैं भाई। फाइलम कौन सा है, बड़ी सिंपल सी बात है, हमें मालूम है एनेलिडा फाइलम को बिलोंग करता है। कुछ नाम मैं लेते चलूंगा, आप रिकॉल करते चलना, हमने क्लास में पढ़ा हुआ है और इससे ये हमें टॉपिक जो है दिमाग में बैठता जाएगा, ठीक है।
तो पहला क्या है, फाइलम की बात आ गई, एनेलिडा फाइलम। क्लास की बात आ गई, क्लास कौन सा है, ओलिगोकीटा। ओलिगो का मतलब होता है फ्यू और कीटा का मतलब होता है सेगमेंट, यानी ऐसे होते हैं, ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनमें कुछ सेगमेंट्स पाए जाते हैं, ठीक है। सेगमेंट्स बहुत ज्यादा नहीं होते ना बहुत कम होते हैं, मीडियम नंबर ऑफ सेगमेंट्स पाए जाते हैं, मॉडरेट नंबर ऑफ सेगमेंट्स पाए जाते हैं, इसलिए इसे कहते हैं ओलिगोकीटा। जीनस कौन सा है भाई, फेरेटिमा, और स्पीशीज है पोस्टुमा, इसलिए जो EARTHWORM का नाम हो जाता है वो है फेरिटिमा पोस्टुमा, ठीक है। फेरिटिमा पोस्टुमा, जिसमें फेरिटिमा जीनस है और पोस्टुमा उसकी स्पीशीज का नाम है। आगे बात करें तो देखने में कैसा दिखता है, रेडिश ब्राउन टेरेस्ट्रियल इनवर्टिब्रेट है, रेडिश ब्राउन कलर का, ठीक है, रेडिश ब्राउन भूरे रंग का, रेड ब्राउन कलर का दिखता है और इनवर्टिब्रेट है। और रहता कहाँ है, inhabits the upper layer of moist soil, जहां भी मॉइस्ट सॉइल होती है उसकी अपर लेयर में ये पाया जाता है। अभी बारिश का मौसम शुरू हो रहा है, अभी आपको सॉइल में खूब सारे EARTHWORM दिखेंगे। क्यों? क्योंकि इन्हें मॉइस्चर की जरूरत होती है। क्यों जरूरत होती है? मॉइस्चर की जरूरत होती है अपने गैस एक्सचेंज के लिए, ब्रीदिंग के लिए, रेस्पिरेशन के लिए। तो ये जनरली सॉइल में कहाँ रहते हैं? वहीं रहते हैं जहां सॉइल मॉइस्ट हो, ड्राई सॉइल में ये नहीं मिलेंगे, ठीक है। During day time they live in burrows. Day time में ये कहाँ रहते हैं? During day time they live in burrows, ठीक है। रात को ये जमीन में सुरंगें बनाते हैं और दिन में उसी सुरंगों में रहते हैं, ठीक है। तो रात में ये सुरंगें बनाते हैं, तो ये कैसे एनिमल हो गए? बरोवर एनिमल हो गए बेटा, याद रखना, बरोवर, ठीक है। बरोवर मतलब जो सॉइल में जो है बोरिंग करते हैं, बरोज बनाते हैं, सुरंगें बनाते हैं, उन्हें बरोवर कहा जाता है, ठीक है, याद रखना। और ये एक खास बात है कि बरोइंग भी करते हैं और उस सॉइल को स्वेलो भी करते हैं, यानी सॉइल को निगल जाते हैं, ठीक है। इससे क्या होता है, इनके एलिमेंट्री कैनाल से पास होने की वजह से जो सॉइल है उसका न्यूट्रिएंट कंटेंट बढ़ जाता है, ठीक है, ये भी याद रखना। स्वेलोइंग ऑफ सॉइल ये परफॉर्म करते हैं। कॉमन इंडियन जो EARTHWORM है वो कौन कौन से है भाई? एक तो फेरिटिमा पोस्टुमा है और दूसरा है लम्ब्रिकस। लम्ब्रिकस ये भी एक कॉमन इंडियन जो स्पीशीज है EARTHWORM की, याद रखना है, ठीक है। लम्ब्रिकस याद रखना, लम्ब्रिकॉइडस नहीं है बोलना है, लम्ब्रिकस बोलना है, ठीक है। जब हम इसकी मॉर्फोलॉजी देखेंगे तो हमें क्या क्या दिखेगा भाई? हमें इसकी बॉडी स्ट्रक्चर पे बहुत सारे रिंग लाइक सेगमेंट दिखाई देंगे बच्चों, ठीक है। बॉडी स्ट्रक्चर पे बहुत सारे रिंग लाइक सेगमेंट दिखाई देंगे और रिंग लाइक सेगमेंट में यहाँ पर मैं कुछ सेगमेंट आपको बता दूं, वो ध्यान रखना। आप जैसे इसका एंटीरियर पार्ट देखो, एंटीरियर पार्ट, ठीक है, सबसे आगे वाला पार्ट देखोगे तो ये जो लिखा है पेरिस्टोमियम बच्चों, ये पेरिस्टोमियम जो लिखा है ये फर्स्ट सेगमेंट है, ठीक है। पेरिस्टोमियम जो लिखा है ये फर्स्ट सेगमेंट है।
जो उसके बाद वाला सेगमेंट है ये सेकंड है और उसके बाद वाला सेगमेंट ये थर्ड है, ठीक है। तो ये फर्स्ट सेकंड थर्ड सेगमेंट इस तरह से याद रखना। पेरिस्टोमियम इसका बॉडी का पहला सेगमेंट होता है, इसी सेगमेंट पे माउथ प्रेजेंट होता है, पेरिस्टोमियम पे माउथ प्रेजेंट होता है। पहला सेगमेंट है, पहला खंड है पेरिस्टोमियम और उस पे प्रेजेंट है माउथ। अब माउथ के ऊपर एक जो है ना एक फ्लैप प्रेजेंट होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, जिसे बोलते हैं प्रोस्टोमियम। प्रोस्टोमियम पहला सेगमेंट नहीं है, ये पहले सेगमेंट के ऊपर एक फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर है। अच्छा, ये क्या है, फावड़े की तरह काम करता है। जैसे हमने बोला ना, ये बरोअर होते हैं, सॉइल में बरोइंग करते हैं तो खुदाई करने के लिए कुछ तो चाहिए, तो ये इनका जो है ना फावड़े की तरह काम करने वाला ऑर्गन होता है, जिसे प्रोस्टोमियम कहा जाता है। याद रखना, पेरिस्टोमियम पहला सेगमेंट, उसके ऊपर प्रेजेंट है प्रोस्टोमियम, जिसकी वजह से ये क्या करते हैं, आ, आ, जो सॉइल है उसमें ड्वेलिंग कर पाते हैं, ठीक है। तो ये इनके आगे के एंटीरियर सेगमेंट को लेकर बात हो गई। नॉर्मली इनमें 100 से 120, 150 सेगमेंट तक भी पाए जा सकते हैं। लेकिन जब हम किसी EARTHWORM को देखेंगे तो हमें यहाँ पर कुछ ऐसा सेगमेंट दिखेगा, ध्यान से देखो, हमें इनके माउथ से थोड़ा दूर हमें एक बड़ा सेगमेंट दिखाई देगा, बड़ा सेगमेंट, ठीक है। इस बड़े सेगमेंट को कहते हैं क्लाइटेलम, याद रखना। इस बड़े सेगमेंट को क्या कहा जाता है, क्लाइटेलम। क्लाइटेलम फोर्टीन्थ, फिफ्टींथ और सिक्सटींथ, यानी 14, 15 और 16, याद रखना 14, 15 और 16, ये तीन सेगमेंट जुड़कर एक बड़ा सेगमेंट बना लेते हैं जिसे बोला जाता है क्लाइटेलम। याद रहेगा क्लाइटेलम, ठीक है। नाम बार बार बोल रहा हूं जिससे दिमाग में बैठ जाए। 14, 15, 16, तो ये मैं लिख दे रहा हूं 14 से 16 तक ये जो सेगमेंट है इसे बोला जाता है क्लाइटेलम, ठीक है। तो क्लाइटेलम के ऊपर वाला जो पार्ट हो गया, यानी 14 सेगमेंट के ऊपर का जो पार्ट हो गया बच्चों, उसे बोलते हैं प्री क्लाइटेलम, ठीक है। 14 से पहले का जो पार्ट हो गया उसे बोलते हैं प्री क्लाइटेलम। 14, 15, 16 को बोलते हैं क्लाइटेलम, और 14 के बाद का जितना भी टोटल पार्ट है आखिरी तक, कहां तक, एनस तक का जो पार्ट है, इसे बोलते हैं पोस्ट क्लाइटेलम, पोस्ट क्लाइटेलम। तो कुल मिलाकर EARTHWORM की बॉडी के तीन पार्ट हमें दिखाई देते हैं, एक प्री क्लाइटेलम, एक क्लाइटेलम और एक पोस्ट क्लाइटेलम, ठीक है। ये दिख रहा है हमें। फिर उसके बाद जो सेगमेंट होते हैं उन्हें हम मेटामर्स या एनुलाई कहते हैं। एनुलाई क्यों कहते हैं? क्योंकि रिंग के जैसे दिखाई देते हैं, गोल सिक्कों के जैसे दिखाई देते हैं, इसलिए हम एनुलाई कहते हैं। सिक्कों को एनुलस कहा जाता है और उसी से वर्ड आया है एनुलाई, और वहीं से ये डिमार्केट होके बना है एनेलिडा। तो ये जो सेगमेंटेशन होते हैं, सेगमेंट होते हैं, इन्हें मेटामर्स भी कहा जाता है, ठीक है। फिर बाकी इसमें हमें बहुत सारे अलग अलग पार्ट्स दिख रहे हैं। हमें फीमेल जेनाइटल अपर्चर दिख रहा है, मेल जेनाइटल अपर्चर दिख रहा है, जेनिटल पेपिला दिख रहे हैं, इनको हम देखेंगे कि ये कहाँ पाए जाते हैं और कितने पाए जाते हैं, ठीक है। अभी हमें थोड़ा सा इसको डिटेल में आगे बढ़ेंगे, लेकिन ये सब हमें ध्यान रखना है कि ये सब कहाँ पाए जाते हैं। तो अभी दो तीन बातें याद रखना। पहला सेगमेंट पेरिस्टोमियम, उसके ऊपर फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर जिसे प्रोस्टोमियम कहते हैं, और ये सॉइल में ड्वेलिंग का काम करता है, जैसे फावड़ा काम करता है उस तरह से ये प्रोस्टोमियम काम करता है। फिर उसके बाद हमें दिख रहा है कि 14, 15, 16 वाला सेगमेंट क्लाइटलम है, उससे पहले प्री क्लाइटलम, उसके बाद पोस्ट क्लाइटलम, ठीक है। चलो अब देखते हैं क्या क्या लिखा है, क्या क्या इंफॉर्मेशन लिखी है। ये इंफॉर्मेशन हमें आ, रखना है। अभी जैसे ये आ, अपना लेक्चर कंप्लीट होगा, मैं TELEGRAM GROUP में ये शीट भेज दूंगा, ठीक है। TELEGRAM GROUP में ये शीट भेज दूंगा, तो वहां से आप इसको डाउनलोड करना। जो मैं लिख रहा हूँ वही भेजूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर बात आती है कि नोट्स नहीं बनाना है, एनसीईआरटी लेके बैठे हो तो बहुत अच्छी बात है, नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, मैं शीट आपको अवेलेबल करा दूंगा, ठीक है। चलो, तो हमने बोला कि भाई जो EARTHWORM है, EARTHWORM की बॉडी कैसी है, लॉन्ग है, सेगमेंटेड सिलेंड्रिकल बॉडी है, लॉन्ग बॉडी है, लंबा है, वॉर्म जैसा है भाई, इसीलिए नाम पड़ा है EARTHWORM। सेगमेंटेड बॉडी है, सिलेंड्रिकल है, सेगमेंटेड है इसलिए इसे एस्केलमेंथीज में नहीं रखा गया था, वहां पर नॉन सेगमेंटेड बॉडी थी, ठीक है। नंबर ऑफ सेगमेंट 100 से 120 मिलते हैं। कितने सेगमेंट पाए जाते हैं? 100 से 120। ये हम फ्यू सेगमेंट कहते हैं, यानी ओलिगोकीटा कहते हैं। डॉर्सल, हाँ बेटा एनसीईआरटी में ही लिखा है, है ना, तो इसलिए उसके लिए जो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। डॉर्सल सरफेस, डॉर्सल सरफेस यानी जो बैक वाली सरफेस होती है, डॉर्सल सरफेस, उस पे क्या है, एक dark meridian mid dorsal line, एक पतली सी लाइन पाई जाती है जो उनकी dorsal blood vessel, blood vessel present होती है, डॉर्सल ब्लड वेसल को रिप्रेजेंट करती है। फिर उसके बाद पहले सेगमेंट को पेरिस्टोमियम कह-, कहा जाता है और उसके ऊपर एक लोब प्रेजेंट होता है जिसे प्रोस्टोमियम कहते हैं, जो माउथ को कवर करता है और, अ, सॉइल में ड्वेलिंग में हेल्प करता है, ठीक है, सॉइल में ड्वेलिंग में हेल्प करता है, ये याद रखना है। प्रोस्टोमियम is sensory in function, साथ ही सेंसरी फंक्शन होता है। अब सॉइल में ये रहते हैं, सॉइल में खुदाई कर रहे हैं तो जो क्रैक्स होते हैं सॉइल में, उन क्रैक्स को ओपन करने का काम करते हैं। In mature worm segment 14 to 16 are covered by a da-, band of dark glandular tissue called clitellum. तो 14 से 16 वाला जो सेगमेंट है वो थोड़ा डार्क कलर का दिखता है, एक बड़ा सेगमेंट दिखता है और उसे क्लाइटलम कहा जाता है, जिसकी वजह से इनकी बॉडी के तीन पार्ट हो जाते हैं। क्लाइटलम से पहला वाला पार्ट प्री क्लाइटलम, फिर क्लाइटलम और फिर पोस्ट क्लाइटलम। अब एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात आ गई, four pair of spermathecal aperture, four pair of spermathecal aperture are found on ventral side of intersegmental groove from segment number 5 to 9 segment, ठीक है। 5 टू 9 देखें, यहां तो नहीं दिख रहा है, लेकिन हमें ध्यान रखना है कि 5 टू 9 सेगमेंट में ठीक है, फाइव टू नाइन सेगमेंट में स्पर्मेथिकल एपर्चर पाए जाते हैं। कितने पाए जाते हैं? Four pair of spermathecal aperture पाए जाते हैं, ठीक है। फाइव टू नाइन सेगमेंट में ये एक पॉइंट ऐसा है कि हम इसको याद रख लें तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है, याद रख लें तो ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इसका कोई डायग्राम नहीं बना हुआ, ठीक है। तो ये याद रख लो कि स्पर्मेथिकल एपर्चर फिफ्थ सेगमेंट में वन पेयर, सिक्स्थ में वन पेयर, सेवेंथ में वन, फिफ्थ से नाइन्थ के बीच में पाए जाते हैं, ठीक है। तो फिफ्थ सिक्स्थ के बीच में one pair, six to seven के बीच में one pair, seven to eight के बीच में वन पेयर और एट टू नाइन के बीच में वन पेयर पाए जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात आ जाती है किसको लेकर, ट्रिपल स्टार वाला पॉइंट क्या है। ट्रिपल स्टार वाला पॉइंट याद रखना है। A female genital pore is present in the mid ventral line of 14 segment. एक सिंगल फीमेल जेनाइटल पोर पाया जाता है। यहाँ पे देखो डायग्राम में ये दिखेगा, एक सिंगल फीमेल जेनाइटल पोर पाया जाता है, ठीक है। ये है सिंगल फीमेल जेनाइटल पोर, कौन से सेगमेंट में भाई? 14 सेगमेंट में और मिड में प्रेजेंट है, ठीक है, ध्यान रखना है। A pair of male genital pore is present on the ventrolateral side of 18 segment. ये भी ट्रिपल स्टार वाली लाइन है भाई। ट्रिपल स्टार वाली लाइन का मतलब वेरी से भी ज्यादा वाला इंपॉर्टेंट। फीमेल जेनाइटल पोर और मेल जेनाइटल पोर दोनों ही सेम बॉडी में पाए जाते हैं, यानी EARTHWORM जो है बाइसेक्सुअल ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। दोनों सेक्सुअल ऑर्गन्स एक ही बॉडी में प्रेजेंट होते हैं, द्विलिंगी होता है और इसे मोनोशियस भी कहा जाता है, ठीक है। तो एक ही बॉडी में मेल और फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट प्रेजेंट होते हैं। तो 18 सेगमेंट को अगर देखें तो आप देखो यहाँ पे हमें दिख रहा है भाई मेल जेनाइटल पोर, ठीक है, मेल जेनाइटल पोर दिख रहा है यहाँ पे, male genital pore. Male genital pore किसमें है भाई? 18 सेगमेंट में, और कितने हैं? दो हैं, ठीक है, एक थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ है और एक थोड़ा सा राइट की तरफ है। मेल जेनाइटल पोर 18 सेगमेंट में पाए जाते हैं। बहुत फेमस क्वेश्चन बनता है, ज्यादातर बहुत कॉमन ही क्वेश्चन आते हैं, जैसे मेल जेनाइटल पोर कहाँ होता है, फीमेल जेनाइटल पोर कहाँ होता है, कितने होते हैं। फिर बहुत सारे छोटे छोटे नेफ्रिडियोपोर्स प्रेजेंट होते हैं इनकी बॉडी पर, अलग अलग पार्ट्स में ये नेफ्रिडियोपोर ओपन होते हैं, ठीक है। माइन्यूट नेफ्रिडियोपोर्स ओपन होते हैं जहां नेफ्रिडिया की ओपनिंग होती है। नेफ्रिडिया इनका एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, ठीक है, तो इनके एक्सक्रीटरी ऑर्गन की ओपनिंग भी पाई जाती है जिन्हें नेफ्रिडियोपोर्स कहा जाता है। फिर बात आती है कि ऑल सेगमेंट, ठीक है, ऑल सेगमेंट एक्सेप्ट द, ये बड़ा एक important point, all segment except the first, last and clitellum, यानी इनकी पूरी बॉडी में पहला सेगमेंट मान लो पेरिस्टोमियम, क्लाइटेलम मान लो, और लास्ट सेगमेंट जो भी होगा, इनमें सीटे नहीं पाए जाते।
इनमें सीटे नहीं पाए जाते, ठीक है, सीटे नहीं पाए जाते। स्पर्मेथिकल एपर्चर का सेगमेंट, स्पर्मेथिकल एपर्चर देखो फोर पेयर है, पाँच से छह के बीच में एक पेयर, छह से सात के बीच में एक पेयर, सात से आठ के बीच में एक पेयर और आठ से नौ के बीच में एक पेयर, इसलिए हम फाइव टू नाइन के बीच की बात कर रहे हैं, ठीक है। सीटे क्या होते हैं बच्चों समझो, सीटे क्या होते हैं, ठीक है, सीटे बहुत इंपॉर्टेंट है समझना। हालाँकि मैंने क्लास में भी बताया था काइटिनस स्ट्रक्चर होते हैं, जैसे मान लो ये इनकी बॉडी वॉल है, ठीक है, ये सेगमेंट है। अब मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, ये इनका सेगमेंट है, ये हमें एक सेगमेंट दिख रहा है, ठीक है, ये सेगमेंट दिख रहा है। अब सेगमेंट के बीचों बीच जो है ना, एक जो पतली सी लाइन मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, यहाँ पे क्या होते हैं, इनकी बॉडी से एस शेप के काइटिन स्ट्रक्चर बाहर निकले हुए दिखाई देते हैं, एस शेप के। इन्हीं काइटिनस स्ट्रक्चर्स को सीटे कहा जाता है, ठीक है, एस शेप काइटिनस स्ट्रक्चर जिन्हें क्या कहते हैं, सीटे। और ये लोकोमोशन में हेल्प करते हैं, चलने फिरने में हेल्प करते हैं। तो किसमें नहीं पाया जाता, बहुत बार पूछा जाता है, याद रखना, पहला, आखिरी और क्लाइटलम, ठीक है, फर्स्ट, लास्ट एंड क्लाइटलम, ये तीन ऐसे पार्ट हैं, तीन ऐसे सेगमेंट बोल सकते हैं जहाँ पर सीटे नहीं पाए जाते, बाकी हर जगह पाए जाते हैं। और क्या काम करते हैं भाई सीटे, दे फंक्शन फॉर लोकोमोशन। किसके लिए काम करते हैं भाई, चलने फिरने में हेल्प करते हैं, पैरों की तरह काम करते हैं सीटे। ये हो गई इनकी मॉर्फोलॉजी। कहाँ नहीं होते, फर्स्ट, लास्ट एंड क्लाइटलम, इसको याद रखना है, ऐसे ही गाने की तरह याद रखना है, ठीक है। फिर आते हैं बॉडी वॉल। बॉडी वॉल यानी इनकी बॉडी की कवरिंग जो है, बॉडी की लेयर है, वो कई चीजों से बनी हुई है। तो outer most thin non cellular cuticle, सबसे बाहर जो है नॉन सेलुलर क्यूटिकल की लेयर है, और यही वो क्यूटिकल की लेयर है जिससे ये क्या करते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं, ठीक है। ये क्यूटिकल की लेयर किसमें हेल्प करती है, रेस्पिरेशन में, लेकिन कैसी लेयर होनी चाहिए, मॉइस्ट लेयर होनी चाहिए, तो इसलिए। और ये जो नॉन सेलुलर इनकी क्यूटिकल लेयर है ये ब्राउन कलर की दिखती है, जो हमने बोला रेडिश ब्राउन कलर। और ये रेडिश ब्राउन कलर किसकी वजह से दिखता है, पॉरफायरिन की वजह से दिखता है बेटा, याद रखो, पॉरफायरिन की वजह से रेडिश ब्राउन कलर की लेयर दिखती है। और स्किन से ही क्यूटिकल है, उसी से रेस्पिरेशन होता है, जिसे क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कहा जाता है। अगर आपको याद हो तो हमने क्लास में पढ़ा था क्यूटेनियस रेस्पिरेशन बच्चों, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, बड़ी अच्छी बात है, ये हो गई क्यूटिकल की बात। फिर आगे बढ़ें एक एक करके। एपिडर्मिस जो सबसे बाहर की लेयर है, ये बनी होती है single layer of columnar epithelium, single layer of columnar epithelium.
Single layer columnar epithelium animal tissue में हमने पढ़ा हुआ है, और single layer of columnar epithelium में कौन क्या होती है, सिक्रेटरी ग्लैंड्स पाई जाती हैं, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट दो मसल्स की लेयर होती है, हमने पढ़ा है मस्कुलर म्यूकोजा, जहां भी हमने मसल्स को देखा है, स्मूथ मसल्स की लेयर को देखा है, स्टमक को छोड़कर जहां भी हमने देखा है स्टमक को छोड़कर दो लेयर्स प्रेजेंट होती हैं बच्चों, इनर सर्कुलर आउटर लॉन्गिट्यूडनल, मैंने बोला है आपको याद होगा, inner circular outer longitudinal, circular muscle अंदर, लॉन्गिट्यूडनल मसल बाहर, ठीक है, वर्तुल पेशी अंदर और लंबवत पेशी बाहर, याद रखना, ठीक है, इनर सर्कुलर आउटर लॉन्गिट्यूडनल दोनों बच्चे हैं तो इसलिए हमें ध्यान रखना है। तो इनकी बॉडी वॉल में भी यही मसल्स होती हैं और इसी की वजह से इनकी बॉडी में मसल कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होता है, जिसकी वजह से ये मूव कर पाते हैं। तो इनमें जो मूवमेंट है उसमें सीटे तो सपोर्ट करता ही है, साथ में इनकी बॉडी की ये जो मसल्स हैं इनर सर्कुलर आउटर लॉन्गिट्यूडनल, ये मसल्स भी सपोर्ट करती हैं, ठीक है। अपने को ध्यान रखना है, इसको लेके चलना है अपने को समझते हुए बेटा। Inner most layer is coelomic epithelium, coelom को कवर करने वाला सबसे अंदर वाला लेयर होता है, ट्रू सिलोम इनमें पाया जाता है, और वो भी कौन सा ट्रू सिलोम में कौन सा पाया जाता है भाई जरा बताओ। What type of true coelom is present in Annelida? Annelida में किस तरह का ट्रू सिलोम पाया जाता है? शाइजोसिलोम होता है, ठीक है, क्या होता है? शाइजोसिलोम, याद रखना। फिर आते हैं इनके डाइजेस्टिव सिस्टम पे। डाइजेस्टिव सिस्टम को देखो भाई, डाइजेस्टिव सिस्टम हमें एलिमेंट्री कैनाल दिख रही है तो बहुत बढ़िया डाइजेस्टिव सिस्टम है ना। डाइजेस्टिव सिस्टम में देखोगे तो हमें माउथ दिख रहा है भाई, माउथ सबसे एंटीरियर पार्ट जो पहले सेगमेंट में ओपन होता है और उसके ऊपर फ्लैप होता है, कौन सा फ्लैप है यहाँ पर? पेरिस्टोमी, प्रोस्टोमियम, ठीक है, फ्लैप है प्रोस्टोमियम। फिर एलिमेंट्री कैनाल ओपन होती है तो पीछे जो है माउथ के एक इनका गट होता है जिसे फेरिंग्स कहते हैं। फिर नीचे ईसोफेगस होता है, उसके बाद गिजर्ड होता है। गिजर्ड हमें मालूम है, गिजर्ड प्रेजेंट होता है क्यों? फूड को क्रश करने के लिए, तो ये यहाँ भी प्रेजेंट है। स्टमक प्रेजेंट होता है। फिर बहुत इंपॉर्टेंट बात आती है, कई बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं, टिप्लोसोलर पार्ट, टिप्लोसोलर पार्ट कि सर ये टिप्लोसोल क्या होता है, ठीक है, कई बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं। टिप्लोसोलर पार्ट दिखता है हमें, इसमें इनका सेगमेंट, नंबर ऑफ सेगमेंट आपसे नहीं पूछेगा कि कौन से सेगमेंट में कहाँ है, कहीं कहीं बात आएगी तो वो मैं बता दूंगा। टिप्लोसोल क्या होता है समझो, जैसे हमारा इंटेस्टाइन है, हमारे इंटेस्टाइन के तीन पार्ट हैं, ठीक है। हमारे इंटेस्टाइन के तीन पार्ट हैं, डुओडेनम, जेजुनम और इलियम, ठीक है। ये तीन पार्ट हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन के हैं। तो वैसे जो इनकी इंटेस्टाइन होती है उसको भी तीन पार्ट में डिमार्केट किया गया है। एक टिप्लोसोल बीच वाला पार्ट, उसके ऊपर वाला पार्ट प्री टिप्लोसोल और उसके नीचे वाला पार्ट पोस्ट टिप्लोसोल, ठीक है। तीनों ही इंटेस्टाइन के काम पार्ट हैं और तीनों ही एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड में इनकॉर्पोरेटेड है। तो जहां भी टिप्लोसोलर रीजन की बात आएगी या टिप्लोसोल की बात आएगी, उसका मतलब ये एब्जॉर्प्शन से रिलेटेड है और किसका पार्ट है, इंटेस्टाइन का पार्ट है, ठीक है। तो प्री टिप्लोसोल, टिप्लोसोल और पोस्ट टिप्लोसोल, ये तीन पार्ट इनके एलिमेंट्री कैनाल में मिलते हैं। चलो अब जरा देखते हैं। तो एलिमेंट्री कैनाल इनकी फर्स्ट से लास्ट सेगमेंट तक जाती है, पहले सेगमेंट से शुरू होती है और लास्ट सेगमेंट तक जाती है। तो ये बात है, स्ट्रेट एलिमेंट्री कैनाल होती है जो फर्स्ट से लास्ट सेगमेंट तक जाती है। क्या क्या दिख रहा है पार्ट भाई? माउथ है, ठीक है, माउथ के बाद गट यानी बकल कैविटी, अगर चाहो तो सेगमेंट याद कर लेना, वैसे पूछेगा नहीं आपसे। Muscular pharynx fourth segment, oesophagus five से seven segment, muscular gizzard eight से nine segment, stomach nine to fourteen segment, intestine हो जाता है फिफ्टीन सेगमेंट से लास्ट, और फिर लास्ट सेगमेंट जो है उसमें एनस ओपन होता है। तो यहां पर गिजर्ड वाली बात आ गई। गिजर्ड क्या काम कर रहा है भाई? Help in grinding of soil particle, जो सॉइल को ये स्वेलो करते हैं उसकी ग्राइंडिंग करता है। एंड डिकेइंग लीव्स, जो लीव्स डिके हो चुकी हैं उन्हें भी ये ग्राइंड करता है। फिर उसके बाद स्टमक में एक खास ग्लैंड पाई जाती है, कोई खास इसकी इंपॉर्टेंस है नहीं, बस नाम है, calciferous gland present in stomach, जो ह्यूमिक एसिड सिक्रीट करती है, सॉरी कैल्सीफेरस ग्लैंड प्रेजेंट होती है जो उनके स्टमक में बनने वाले ह्यूमिक एसिड को न्यूट्रलाइज करती है। कोई इसकी बहुत इंपॉर्टेंस नहीं है, ये ग्लैंड पूछा जाए ऐसी उम्मीद है भी नहीं, ठीक है। फिर इंटेस्टाइन के पार्ट हो गए, इंटेस्टाइन के पार्ट हो गए टिप्लोसोल। अब यहां पे एक बात अगर याद हो जाए तो अच्छी है, नहीं हो तो भी कोई परेशानी नहीं है। The intestinal part between 26 to 35, 26 से 35 वाला जो पार्ट है उसे टिप्लोसोल कहते हैं। 26 से पहले वाला जो पार्ट है इंटेस्टाइन का प्री टिप्लोसोल, और 35 के बाद वाला जो पार्ट है वो पोस्ट टिप्लोसोल कहलाता है, ठीक है, याद रखना। The organic rich soil digest in the digestive tract by digestive enzyme. तो ये सॉइल को स्वेलो करते हैं, उसमें जो भी ऑर्गेनिक मैटर होता है उसे डाइजेस्ट करते हैं और फिर उसे बॉडी से बाहर रिमूव करते हैं। तो digested nutrient are absorbed through intestine membrane, their faecal deposit are known as worm casting. Vermi casting, vermi casting ये प्रोसेस को बोला जाता है। इनका जो फीकल मैटर है, एक्सक्रीटरी वेस्ट है, उसे बोला जाता है वॉर्म कास्टिंग, ठीक है। क्या बोला जाता है? वॉर्म कास्टिंग, ध्यान रखना है।
फिर ब्लड सर्कुलेशन की बात करें तो बच्चों क्लोज्ड सर्कुलेशन पाया जाता है इनमें, ठीक है, क्लोज सर्कुलेशन पाया जाता है और well developed blood vessels present होती हैं, वेल डेवलप्ड ब्लड वेसल्स पाई जाती हैं। आप देखो यहाँ पे बड़ी एक इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है, दो तीन ब्लड वेसल्स हैं जिनके नाम हमें जानने हैं। सबसे पहली बात यहाँ पे आप देखोगे ना तो ये एक ट्यूब आपको दिख रही है, ये दूसरी ट्यूब दिख रही है, ये तीसरी ट्यूब दिख रही है, ये चौथी ट्यूब दिख रही है। ये जो ट्यूब्स हैं ये क्या है, हार्ट, ठीक है, सिंगल चैम्बर्ड हार्ट है। कितने हैं, फोर पेयर, चार लेफ्ट साइड होंगे, चार राइट साइड होंगे, ठीक है। तो फोर पेयर ये हार्ट प्रेजेंट है कौन से सेगमेंट में, सेवन, नाइन, उसके बाद ट्वेल्व और थर्टीन, ठीक है, सेवन, नाइन, ट्वेल्व, थर्टीन में क्या प्रेजेंट है, हार्ट प्रेजेंट है, सिंगल चैम्बर्ड हार्ट है और four on the left side and four on the right side. फिर ऊपर हमें जो दिख रही है सबसे ऊपर, याद रखना, सबसे ऊपर जो है ये डॉर्सल ब्लड वेसल है, ठीक है, डॉर्सल ब्लड वेसल है सबसे ऊपर। और ये डॉर्सल ब्लड वेसल बच्चों शुरू होती है फर्स्ट सेगमेंट से शुरू होती है, ठीक है, फर्स्ट सेगमेंट से। नीचे की तरफ अगर हम देखें तो हमें वेंट्रल ब्लड वेसल दिख रही है, वेंट्रल ब्लड वेसल ये सेकंड सेगमेंट से शुरू होती है। डॉर्सल ब्लड वेसल ऊपर की तरफ जो रेड कलर की दिख रही है ये फर्स्ट सेगमेंट से शुरू होती है। वेंट्रल ब्लड वेसल जो नीचे की तरफ दिख रही है वो सेकंड सेगमेंट से शुरू होती है। फिर बीच में हमें एक लेटरल ईसोफेगल भी दिख रही है, लेटरल ईसोफेगल ब्लड वेसल, ठीक है। फिर और भी पीछे की तरफ ब्लड वेसल्स पाई जाती हैं, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो दो है, उन्हीं से क्वेश्चन आएगा। एक डॉर्सल ब्लड वेसल जो डॉर्सल साइड पे प्रेजेंट है, एक वेंट्रल ब्लड वेसल जो वेंट्रल साइड पे प्रेजेंट है। तो सर्कुलेटरी सिस्टम इनमें क्लोज होता है, हमें मालूम है। ब्लड वेसल्स इनमें फ्लो करते हैं कैसे, ब्लड फ्लो करता है कैसे, ब्लड वेसल्स के के थ्रू फ्लो करता है। तो blood vessels, capillaries and heart is present and contraction की ब्लड सर्कुलेटिंग इन वन डायरेक्शन. इनकी जो बॉडी का कॉन्ट्रैक्शन होता है, बॉडी वॉल का कॉन्ट्रैक्शन, वो हार्ट को एक ही डायरेक्शन में फ्लो, ब्लड को एक ही डायरेक्शन में फ्लो कराता है। ब्लड ग्लैंड्स पाई जाती हैं फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स सेगमेंट में। They produces phagocytic blood cells and haemoglobin. तो ब्लड ग्लैंड्स होती हैं फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स सेगमेंट्स में, जो डब्ल्यूबीसी जैसी सेल्स बनाती हैं। डब्ल्यूबीसी नहीं बनाती, डब्ल्यूबीसी जैसी सेल्स बनाती हैं, जिन्हें फैगोसाइटिक ब्लड सेल्स कहा जाता है। और क्या बनाती है, हेमोग्लोबिन सिक्रीट करती है। हेमोग्लोबिन जो है इनमें आरबीसी में नहीं होता, हेमोग्लोबिन डिसॉल्व होता है इनके प्लाज्मा में, ठीक है। Haemoglobin is found dissolve in plasma, इनमें आरबीसी नहीं होती। और इनमें जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट है, जो हेमोग्लोबिन है, वो इनके प्लाज्मा में डिसॉल्व पाया जाता है, ध्यान रखना है। रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करें तो कोई इनमें स्पेशलाइज्ड रेस्पिरेटरी सिस्टम नहीं होता। ये रेस्पिरेशन केवल कैसे करते हैं? अपनी मॉइस्ट स्किन से करते हैं। और मॉइस्ट स्किन से जो रेस्पिरेशन होता है उसे हमने बच्चों क्या पढ़ा है? क्यूटेनियस रेस्पिरेशन। क्या पढ़ा है? क्यूटेनियस रेस्पिरेशन। मॉइस्ट स्किन से होने वाला रेस्पिरेशन क्यूटेनियस रेस्पिरेशन। और आपको मालूम है कि अगर इनकी स्किन ड्राई हो जाए सो they can not breathe, ये गैस एक्सचेंज नहीं कर पाएँगे और उस कंडीशन को एस्फेक्शिया कहा जाता है। ठीक है, asphyxia, difficulty in breathing due to dryness of skin. Skin dry हो जाए तो डिफिकल्टी रहती है ब्रीदिंग में और उस कंडीशन को एस्फेक्शिया कहते हैं। एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात करें तो इनका जो एक्सक्रीटरी सिस्टम है वो बना है नेफ्रिडिया का। बच्चों याद रखना, तीन तरह के नेफ्रिडिया पाए जाते हैं। कौन कौन से नेफ्रिडिया हैं? थ्री टाइप्स ऑफ नेफ्रिडिया। एक है यहाँ पे फेरेंजियल नेफ्रिडिया, दूसरा है इंटेगुमेंट्री नेफ्रिडिया और तीसरा है सेप्टल नेफ्रिडिया। तीन तरह के नेफ्रिडिया होते हैं जो आ, इनकी बॉडी में प्रेजेंट होते हैं, एक्सक्रीशन परफॉर्म करते हैं। कैसे परफॉर्म करते हैं याद रखना, जो फेरेंजियल नेफ्रिडिया बच्चों, फेरेंजियल नेफ्रिडिया वो अपना एक्सक्रीटरी वेस्ट कहाँ रिलीज कर देता है? वो अपना एक्सक्रीटरी वेस्ट रिलीज करता है कहाँ पे? एलिमेंट्री कैनाल में, और ये फेरिंग्स के पास प्रेजेंट होता है। इंटेगुमेंट्री नेफ्रिडिया इनकी बॉडी वॉल में प्रेजेंट होता है और सेप्टल नेफ्रिडिया इनके जो भी सेप्टम है, सेगमेंट है, उन सेगमेंट्स पर पाया जाता है। तो नेफ्रिडिया इनके क्या होते हैं? एक्सक्रीटरी ऑर्गन होते हैं। ये यूरियोटेलिक होते हैं, आपको याद होगा यूरियोटेलिक ऑर्गेनिज्म होते हैं। तीन तरह के नेफ्रिडिया ट्यूब्यूल्स के फॉर्म में अरेंज पाए जाते हैं। कौन कौन से हैं जरा नोट करते हैं। पहला सेप्टल नेफ्रिडिया जो found both side of intersegmental septa, यानी सेगमेंट के दोनों तरफ पाए जाते हैं और कहां से कहां तक होते हैं? फिफ्टींथ सेगमेंट से आखिरी तक पाए जाते हैं। ओपन इनटू इंटेस्टाइन, कहां ओपन होते हैं? इंटेस्टाइन। पंद्रह से आखिरी तक, फिफ्टीन टू लास्ट ये प्रेजेंट होते हैं। इंटेगुमेंट्री नेफ्रिडिया इनके सेगमेंट इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना, ठीक है। Integumentary nephridia attach to the lining of wall, wall body wall की लाइनिंग से अटैच है, इंटेगुमेंट से अटैच है, इसीलिए नाम पड़ा है इंटेगुमेंट्री नेफ्रिडिया। और ये कहां से कहां तक प्रेजेंट होते हैं? थर्ड सेगमेंट से लास्ट तक प्रेजेंट होते हैं। तीसरा है फेरेंजियल नेफ्रिडिया जो फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स सेगमेंट में प्रेजेंट होता है और ये अपना जो एक्सक्रीटरी वेस्ट है वो डायरेक्टली एलिमेंट्री कैनाल के फेरिंग्स पार्ट में रिलीज करता है। तो सेप्टल, इंटेगुमेंट्री और फेरेंजियल, ये तीन नेफ्रिडिया पाए जाते हैं। इनके बारे में क्या इंपॉर्टेंट है, ये फनल शेप पार्ट होते हैं नेफ्रिडिया का, जो Collect excess fluid from coelom, coelom से एक्सेस फ्लूइड को कलेक्ट करता है और उसे डाइजेस्टिव ट्यूब में डिलीवर कर देता है, यानी डाइजेस्टिव एलिमेंट्री कैनाल में रिलीज कर देता है, जिससे होते हुए इनका एक्सक्रीटरी वेस्ट जो है वो बॉडी के बाहर चला जाता है। ठीक है, नर्वस सिस्टम की बात करें तो नर्वस सिस्टम इनका गैंग्लियन का बना है। ठीक है, किसका बना हुआ है? Ganglion. Nervous system include segmentally arranged ganglion, segments में अरेंज्ड गैंग्लियन पाए जाते हैं and ventral paired fused nerve cord. Body के वेंट्रल साइड में यानी नीचे की तरफ जो है फ्यूज्ड नर्व कॉर्ड प्रेजेंट होती है। Nerve cord in the anterior region third and fourth segment divide and encircle the pharynx and join the cerebral ganglion dorsally form a nerve ring. ठीक है, तो इनकी जो न, आ, इनकी जो नर्वस सिस्टम है वो नर्व रिंग के फॉर्म में पाया जाता है बच्चों। ठीक है, ये इनकी क्या है, नर्व कॉर्ड है और रिंग बनाते हैं जिससे हम क्या कहते हैं, नर्व रिंग कहते हैं। ठीक है, इस तरह से इनका एलिमेंट जो नर्वस सिस्टम है वो पाया जाता है। तो the nerve ring with cerebral ganglion represent the brain. ये एक इंपॉर्टेंट है कि सेरेब्रल गैंग्लियन और नर्व रिंग मिलकर क्या बनाते हैं, इनका ब्रेन। ब्रेन कोई डिमार्केटेड अलग सा स्ट्रक्चर नहीं होता, इनके नर्व रिंग और सेरेब्रल गैंग्लियन जो आगे की तरफ जो गैंग्लियन पाया जाता है उसमें दोनों से मिलकर बनता है। सेंसरी ऑर्गन की बात करें तो light and touch sensitive receptor cells पाई जाती हैं इनकी स्किन में। इनमें कोई आँखें प्रेजेंट नहीं होती, लेकिन लाइट और टच से सेंसिटिविटी शो करने वाली सेल्स प्रेजेंट होती है। साथ ही इनमें कीमो रिसेप्टर पाए जाते हैं जो केमिकल स्टिमुलस के अगेंस्ट क्या है, रिस्पॉन्स देते हैं। नेक्स्ट आते हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो हमने बोला भाई रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ये हर्माफ्रोडाइट होते हैं, यानी बाइसेक्सुअल होते हैं, यानी मोनोशियस होते हैं। तो ये तीनों पॉइंट याद रखना, हर्माफ्रोडाइट, बाइसेक्सुअल, मोनोशियस। ठीक है, ये तीनों का मतलब सेम है, हर्माफ्रोडाइट, बाइसेक्सुअल, मोनोशियस। तो इनकी सेम जो बॉडी है, एक ही बॉडी में मेल और फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर पाए जाते हैं। बाइसेक्सुअल हैं, अभी आगे मैं बताऊँगा, बाइसेक्सुअल हैं बच्चों, लेकिन इनमें सेल्फ फर्टिलाइजेशन नहीं पाया जाता, यानी खुद का मेल गैमीट खुद के फीमेल गैमीट को फर्टिलाइज नहीं कर सकता, और वो इसलिए क्योंकि दोनों गैमीट अलग-अलग टाइम पर मैच्योर होते हैं। ये प्रोटोएंड्रस होते हैं। प्रोटोएंड्रस मतलब जिनमें एंड्रोशियम यानी मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का डेवलपमेंट फीमेल से पहले पाया जाए। तो पहले मेल गैमीट मैच्योर हो जाते हैं, उस समय फीमेल गैमीट मैच्योर नहीं हुआ होता, और जब मेल गैमीट एग्जॉस्ट हो जाते हैं तो उसके बाद फीमेल गैमीट मैच्योर होते हैं। तो ये पॉसिबिलिटी है ही नहीं कि खुद का मेल गैमीट खुद के फीमेल गैमीट को फर्टिलाइज करे।
टेस्टिस कैसे हैं भाई इनमें? टू पेयर्स ऑफ टेस्टिस पाए जाते हैं। कहाँ प्रेजेंट होते हैं? इलेवेंथ और टेंथ और इलेवेंथ सेगमेंट में टेस्टिस सैक पाए जाते हैं, टेंथ और इलेवेंथ सेगमेंट में याद रखना है। फिर क्या है? Sperm from testis shed into testis sacs, testis sacs में शेड होते हैं, वहाँ से ये एंटर करते हैं सेमिनल वेसाइकल में फॉर मैच्योरेशन। और मैच्योरेशन के बाद आपको याद रखो हमने पढ़ा है जो एटीन सेगमेंट में, एटीन सेगमेंट में दो मेल अपर्चर हैं, उन्हीं एटीन सेगमेंट में वासा डिफरेंशिया ओपन होता है और वहाँ से मेल अपर्चर जो लेफ्ट और राइट मेल अपर्चर हमने पढ़ा था, अभी देखा था लेफ्ट और राइट मेल अपर्चर, आप देखिए मेल जेनाइटल अपर्चर, ठीक है, मेल जेनाइटल अपर्चर 18 सेगमेंट में लेफ्ट और राइट में प्रेजेंट होता है, ठीक है, 18 सेगमेंट में लेफ्ट और राइट में प्रेजेंट होता है। फिर उसके बाद a common prostate and spermatic duct open on the exterior by a pair of male genital pore, by male genital aperture on the ventrolateral side of 18 segment. 18 segment में one pair of male genital aperture present होते हैं। अब 18 में मेल जेनाइटल अपर्चर है, इसके ऊपर यानी 17 और उसके नीचे यानी 19। Two pairs of accessory glands पाए जाते हैं 17 और 19 सेगमेंट में, one pair in each segment. तो two pair of accessory gland present होते हैं। यहाँ पे देखो 17 और 19 सेगमेंट में एसेसरी ग्लैंड हो गए ये, one pair 17 segment, one pair 19 segment में, ठीक है। और एक और याद रखना, बाहर से एक स्ट्रक्चर दिखता है, आप पिछले डायग्राम में देखेंगे तो मैं यहाँ पर दिखाऊँगा, जेनिटल पेपिला। जेनिटल पेपिला दिख रहा है। हमने बोला कि ये बाइसेक्सुअल होते हैं लेकिन इनमें सेल्फ फर्टिलाइजेशन नहीं होता है। तो फर्टिलाइजेशन हमेशा किसमें होता है? दो EARTHWORM के बीच में होता है। तो दो EARTHWORM को अटैच करने के लिए जेनिटल पेपिला प्रेजेंट होता है, जो कॉपुलेशन के टाइम पे दो अर्थवॉर्म्स को आपस में अटैच करने में हेल्प करता है। तो ये इनके कॉपुलेटरी ऑर्गन की तरह काम करता है, ठीक है, कॉपुलेटरी ऑर्गन की तरह काम करता है, याद रखना। और साथ ही कहाँ प्रेजेंट होता है? सेवनटीन्थ और नाइनटीन सेगमेंट में, वन पेयर सेवनटीन सेगमेंट में जेनिटल पेपिला, वन पेयर नाइनटीन सेगमेंट में जेनिटल पेपिला, और एसेसरी ग्लैंड भी वन पेयर सेवनटीन सेगमेंट में और वन पेयर नाइनटीन सेगमेंट में पाए जाते हैं।
फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो इनमें स्पर्मेथिका प्रेजेंट होता है, 4 pair located in 6 to 9 segment, 6 में 1 सेगमेंट, 7 में 1 सेगमेंट, 8 में 1 सेगमेंट, 9 में 1 सेगमेंट, ठीक है। They receive and store sperm during copulation, copulation के टाइम पे ये स्पर्म को रिसीव करके स्टोर करते हैं। पेयर्ड ओवरीज पाई जाती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिपल स्टार वाला पॉइंट है। ट्वेल्थ और थर्टीन सेगमेंट में पेयर्ड ओवरीज पाई जाती हैं। ओवेरियन फनल होता है जो इनका ओविडक्ट बनाता है, और ओविडक्ट ओपन होता है फीमेल जेनिटल पोर से। कहाँ ओपन होता है भाई? 14 सेगमेंट में। During mating two earthworm exchange their sperm with each other, they just they made juxta opposing gland, यानी ये एंटी पैरेलल पैटर्न में एक दूसरे से मेटिंग करते हैं, ठीक है। Opposite, uh, exchanging the spermatophores packet of sperm, यानी स्पर्मेटोफोर्स को एक्सचेंज करते हैं, सिंगल स्पर्म को एक्सचेंज नहीं करते, स्पर्मेटोफोर्स या स्पर्म के पैकेट को, uh, जो है एक्सचेंज करते हैं। Mature sperm, ova and nutritive fluid are deposited in cocoon produced by gland cells of clitellum. तो क्लाइटलम जो है, आ, वहाँ पर ग्लैंड सेल्स पाई जाती हैं जो कुकून का सिक्रीशन करती हैं। कुकून विद कुकून के मैच्योरेशन में हेल्प करती हैं। Cocoon with fertilized ova ship off the deposit in the soil after 3 weeks. Cocoon produces 2 से 20 बेबी वॉर्म और इसमें कोई लार्वा नहीं होता। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात करें तो EARTHWORM को फ्रेंड्स ऑफ फार्मर कहा जाता है, क्योंकि ये जो बरोइंग करते हैं तो इनकी बरोइंग से जो सॉइल है उसकी पोरोसिटी बढ़ती है, सॉइल की पोरोसिटी बढ़ती है तो उसकी वजह से जो प्लांट है वो सॉइल में उनकी रूट्स ज़्यादा गहरे तक जा पाती हैं, जिससे ज़्यादा न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब कर प-, कर पाती हैं, ज़्यादा वाटर एब्जॉर्ब कर पाती हैं और उसकी वजह से प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, ग्रोथ बढ़ती है। और इनकी जो सॉइल फर्टिलिटी बढ़ाने का जो प्रोसेस है उसे कहा जाता है बच्चों वर्मी कंपोस्टिंग, यानी वॉर्म से होने वाला कंपोस्ट का फॉर्मेशन, यानी वर्मी कंपोस्टिंग। साथ ही जो लोग फिशिंग करते हैं वो EARTHWORM को बेट की तरह यानी चारे की तरह भी इस्तेमाल करते हैं। जो हुक होते हैं हुक में EARTHWORM को फंसा देते हैं, पानी में डालते हैं तो मछलियां उसको खाती हैं और वो मछली फंस जाती है, ठीक है। तो इसे बेट की तरह यूज किया जाता है, ये भी इसकी एक इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है। तो ये था बच्चों EARTHWORM। बस एक रफली ऐसे ही रीडिंग लगा लेना, कोई इसमें तनाव और परेशानी वाली बात नहीं है। आ गया तो हमसे क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। पॉरफायरिन की वजह से होता है बेटा, पॉरफायरिन, ठीक है, पॉरफायरिन की वजह से होता है। तो ये याद रखना कि हम इसको ONE SHOT में इसलिए किया है क्योंकि अगर वैसे उम्मीद नहीं है कि क्वेश्चन आए, लेकिन आ गया तो बड़े सिंपल से ही क्वेश्चन आएँगे और वो आप आसानी से कर लोगे। एक बार और इसकी रीडिंग लगा लेना, आपका जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। ठीक है, चलो फिर मिलते हैं। कल हम क्लास लेंगे, कल फिर सुबह मॉर्निंग में रहेगी सेवन ए एम। कल हम लोग फ्रॉग लेके चलेंगे, ठीक है, फ्रॉग, उससे भी कभी-कभी क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। चलो बच्चों फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye, take care and thank you.